अब दोस्तों कई बार क्या होता है कि एक आदमी जिसके घर पे लीटर हुआ वो KCI paper अपने पप्पी का बनवा लेते हैं और बाय चांस वो पप्पी मर गया तो वो इस पेपर को सेल कर देते हैं किसी दूसरे ब्रीडर या फिर किसी दूसरे डीलर को, और वो डीलर किसी भी बच्चे के साथ चिपका करके उसको पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, दस हज़ार का डॉग पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार में सेल कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप में से कई सारे लोग एक KCI paper dog लेना चाहते हो, बहुत ही शौक से, बहुत ही प्यार से एक डॉग खरीदते हो, लेकिन कई बार आपको फेक पेपर दे दिया जाता है और कई बार तो आपको फेक डॉग ही मिल जाता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग पता कैसे कर पाओगे कि आपको जो पेपर दिया गया है वो फेक है या गलत है, या फिर आपको जो डॉग दिया गया है वो ही गलत है। दोस्तों ये पता लगाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, आप कहो तो नामुमकिन ही है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे रास्ते हैं जो मैं आपको बताऊंगा, अगर आप उसको ध्यान में रखोगे तो बहुत ही कम चांस होगा कि आपके साथ फ्रॉड किया जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और हमारे चैनल पे डॉग से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस आती रहती है, इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरीके के रेड कलर में नीचे आपको सब्सक्राइब मिलेगा, सब्सक्राइब करना फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों कोई भी आप KCI paper dog लेते हो तो उसको पता करने का जो चांसेस है वो बहुत ही कम होता है, मतलब ना के बराबर होता है। लेकिन फिर भी कुछ टिप्स हैं जो आपको जान लेना चाहिए। दोस्तों जितने भी बाहर के डॉग आते हैं, इंपोर्टेड डॉग आते हैं, जैसे कि गवीडो वोन माइनिंग, यहाँ पर आप देख सकते हो बारह पंद्रह लाख का ये डॉग है। इसी का पप्पी मेरे पास है जिसका नाम जेंसी है इन पेपर, और प्यार से हम लोग उसको एलिना बुलाते हैं। उसका पेपर ये है, देख सकते हो दोस्तों। अब दोस्तों अगर मैं पता लगाना चाहूँ कि ये जो मेरे पास पप्पी है वो इस गवीडो वोन माइनिंग का पप्पी है या फिर नहीं है, उसके लिए मुझे इसका डीएनए टेस्ट करना पड़ेगा और इस डीएनए टेस्ट में अराउंड चार से पाँच हज़ार रुपये का खर्चा आएगा मेरे अकॉर्डिंग, जो कि अभी इंडिया में नहीं हो रहा है। अब इंडिया में आपको कैसे पता चलेगा, ये काफ़ी ज़्यादा टफ है। अब दोस्तों देखिए, आप लोग कोई भी पेपर डॉग खरीदते होगे, अगर आप लोग नॉर्मल डॉग खरीदोगे, normal KCI paper dog खरीदोगे तो जो उसका कॉस्टिंग होगा वो पच्चीस से तीस हज़ार रुपये के आसपास होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा। अगर उससे ज़्यादा है तो इसका मतलब ये है कि उसकी जो मदर है या फिर फादर है या फिर दोनों है वो चैंपियन ब्लड लाइन से है या फिर इंपोर्ट लाइन का है, तो ही उसका प्राइस चालीस हज़ार, एक लाख, दो लाख ऐसे बढ़ेगा। अब दोस्तों अगर आप उसे कम रेंज का डॉग लेते हो, पच्चीस हज़ार के आसपास का डॉग लेते हो, तो उसमें आपको इंडिया में जो ब्रीड किया गया है उसी का पप्पी आपको मिलेगा। तो ऐसे में क्या होता है कि सबसे पहला टिप आप लोग जान लीजिए कि कैसे पता कर पाओगे कि जो पेपर है वो फेक है। कई बार जब आप ब्रीडर से बात करोगे या फिर डीलर से बात करोगे तो वो आपको बताएंगे कि अगर आप लोग पेपर डॉग लोगे आपसे वो बोलेंगे कि अगर आपको KCI paper चाहिए तो आपको डॉग का प्राइस पच्चीस हज़ार लगेगा या फिर तीस हज़ार लगेगा, लेकिन अगर आप लोग पेपर नहीं लेते हो तो आपको केवल पंद्रह हज़ार रुपया लगेगा। मतलब कि ये KCI paper का कॉस्टिंग आपसे पंद्रह हज़ार रुपया वो लेंगे अगर सेम डॉग का बात किया जा रहा है तो। मैंने कई बार बहुत सारे डीलर से और बहुत सारे ब्रीडर से मैंने बात किया है तो वो बताते हैं अगर सेम डॉग का KCI paper आपको चाहिए तो मैं पैंतीस हज़ार में दूंगा, अगर आपको KCI paper नहीं चाहिए तो मैं आपको पंद्रह हज़ार में ये डॉग दे दूंगा। तो दोस्तों मैं आपको सच बात बतला दूं कि इस पेपर का जो कॉस्टिंग है वो केवल पाँच सौ रुपया है, ये पाँच सौ में ही पेपर बन जाता है। तो अगर आपसे कोई आदमी बोल रहा है कि इस डॉग का प्राइस पेपर के साथ तीस हज़ार है और बिना पेपर का इस डॉग का कॉस्टिंग पंद्रह हज़ार है, मतलब पाँच दस हज़ार का फ़र्क आपको दिख रहा है, तो आप लोग समझ जाइए कि डॉग भी गलत है या फिर पेपर ही गलत है। तो ऐसे कंडीशन में आप लोग वैसे डीलर से मत बात करिए। अब दोस्तों किसी भी डॉग का जिसका पेपर बना हुआ है वो आपको कम में डॉग दे ही नहीं सकता है। अगर पेपर के साथ उस डॉग का कॉस्टिंग पचास हज़ार है तो वो आपसे पचास हज़ार रुपया ही लेगा, भले पाँच सात सौ रुपया छोड़ दे या फिर नेगोशिएशन आप पे डिपेंड करता है। लेकिन आप उनको बोलोगे कि मैं पेपर नहीं लूँगा और आप मुझे पंद्रह हज़ार या बीस हज़ार में दे दो पचास हज़ार का डॉग, तो आपको नहीं देंगे वो। तो पेपर का वैल्यू आप लोग यहाँ से पता कर सकते हो। अब दोस्तों बाय चांस आपको ये पेपर गलत मिल गया और डॉग भी गलत मिल गया, कई बार क्या होता है, अब दोस्तों कई बार क्या होता है कि एक आदमी जिसके घर पे लीटर हुआ वो KCI paper अपने पप्पी का बनवा लेते हैं और बाय चांस वो पप्पी मर गया तो वो इस पेपर को सेल कर देते हैं किसी दूसरे ब्रीडर या फिर किसी दूसरे डीलर को, और वो डीलर किसी भी बच्चे के साथ चिपका करके उसको पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, दस हज़ार का डॉग पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार में सेल कर लेते हैं। ये मार्केट में चल रहा है, हर जगह चलता है, ये नॉर्मल है। अब दोस्तों आप लोग को कैसे सही डॉग मिल पाएगा ये जानिए। दोस्तों अगर आप लोग को सही डॉग चाहिए तो केवल आप लोग सही ब्रीडर से ही बात करिए या फिर सही डीलर से ही बात करिए या फिर सही शॉपकीपर से ही बात करिए। दोस्तों हर चीज़ में गलत आदमी भी है और सही आदमी भी है, तो सही आदमी का पहचान भी आपको ही करना है। और सही आदमी का पहचान मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे कर पाओगे, क्योंकि आदमी गिरगिट से भी ज़्यादा रंग बदल देता है, लेकिन फिर भी कुछ टिप्स हैं जो आप लोग समझ लीजिए। देखिए अगर वो आदमी उसी काम को काफ़ी दिनों से कर रहा है और एक प्रोफेशनली कर रहा है, KCI paper में ही वो काम कर रहा है, तो ज़्यादा चांस है कि वो आपको सही चीज़ ही दे। कोई ऐसा आदमी है जो एकदम ब्रीडिंग फार्म चला रहा है, काफ़ी दिनों से चला रहा है, तो ऐसा आदमी आपके साथ फ्रॉड जल्दी नहीं करेगा। लेकिन कुछ ऐसे आदमी हैं जो नॉर्मल भी सेल कर रहे हैं, KCI भी सेल कर रहे हैं, बिना KCI भी सेल कर रहे हैं, तो ऐसे में कभी-कभी चांस हो जाता है कि वो आपको गलत चीज़ भी दे। बट ज़रूरी नहीं है कि हर ब्रीडर या फिर हर डीलर या फिर हर शॉपकीपर गलत ही हो, सही भी होता है। तो आप लोग अपने आसपास के अपने लोकल शॉप में जो सही दुकानदार है, जो सही ब्रीडर है, आप लोग उन्हीं से लीजिए, आप लोग नॉर्मली कहीं से मत ले लीजिए, ठीक है। तो ये एक छोटा सा वीडियो था, तो आप लोग इससे पता कर पाओगे और अपने आप को एक गलत डॉग लेने से बचा पाओगे। तो ये था एक छोटा सा वीडियो जिससे आप अपने डॉग के जो KCI paper है उसके इम्पोर्टेंस को समझ पाओ और अपने डॉग को भी समझ पाओ। तो दोस्तों हम लोग मिलते हैं और भी कई सारे वीडियोस में। हमारे वीडियोस आपको मिलती रहे उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरीके में रेड कलर में आपको नीचे सब्सक्राइब मिल जाएगा और बाद में बेल आइकन को भी दबाइए। दोस्तों आप लोग हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक अकाउंट पर भी आ सकते हो जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।